आज का क्वेश्चन है कि what is normal liquefaction time of semen. Semen का नॉर्मल लिक्विफिकेशन टाइम क्या होता है? लिक्विफिकेशन का मतलब होता है ये दोस्त कि जब कभी भी आप सीमेन कलेक्ट करते हो, सीमेन लेते हो तो उसको आप देखते हो चिपचिपा सा रहता है। लेकिन लिक्विफिकेशन का मतलब कि वह टाइम जब वह सीमन ड्रॉप बाय ड्रॉप अगर हम लेने चाहें या ड्रॉप बाय ड्रॉप आना चालू हो जाए तो उसको बोलते हैं हम लिक्विफिकेशन टाइम, यानी कि लिक्विफाई हो चुका है सीमेन। तो उसका जो नॉर्मल टाइमिंग होता है वो कितना होना चाहिए? ऑप्शन यहाँ पर चार है, up to twenty minute, up to thirty minute, up to ninety minute और अप टू फोर्टी मिनट। दोस्तों अलग अलग लेबोरेटरी में अलग अलग ये टाइमिंग सेट किया गया होता है, लेकिन एक एवरेजन जो मिनिमम जो टाइमिंग होता है दोस्तों वो होता है फोर्टी मिनट, यानी कि नॉर्मल सीमेन का जो लिक्विफिकेशन टाइम होता है वह फोर्टी मिनट होता है, यानी कि फोर्टी मिनट में वो सीमेन लिक्विफाई हो ही जाता है अगर सीमेन नॉर्मल है तो, नहीं तो फिर लिक्विफाई नहीं होता है तो फिर उसके फर्दर और भी सारे इन्वेस्टिगेशन करने पड़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नॉर्मल सीमेन वॉल्यूम पर इजैकुलेशन, यानी कि पर इजैकुलेशन में जो सीमेन का नॉर्मल वॉल्यूम है वह कितना होना चाहिए। अगर उतना तक अगर आता है तो मतलब हम ये मानेंगे कि जो सीमेन की जो क्वांटिटी है वह करेक्ट है, यानी कि अच्छी क्वांटिटी में जो सीमेन है वो आ रहा है। ऑप्शन है ए यानी कि वन टू फोर एम एल या फाइव टू एट एम एल या टेन टू ट्वेल्व एम एल या जीरो फाइव फाइव से टू एम एल तक। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, एक यंग व्यक्ति में, एक यंग पर्सन में जो नॉर्मल सीमेन का पर एजुकेटेड एजुकेशन जो वॉल्यूम होगा वो होगा one two four M L, यानी एक से लेकर अगर चार एम एल तक अगर सीमन आता है पर इजैकुलेशन में तो वह नॉर्मल सीमेन माना जाएगा क्वांटिटी के हिसाब से, यानी कि उसका क्वांटिटी नॉर्मल है, अच्छा क्वांटिटी आ रहा है। तो ऑप्शन हमारा यहाँ पे ए करेक्ट होने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि normal range of sperm count, sperm count का नॉर्मल रेंज कितना है, कितना स्पर्म पर एजुकेशन में आना चाहिए, यानी कि कितना जो स्पर्म काउंट है उसकी मौजूदगी हमारे शरीर अगर स्पर्म में रहे तो वह नॉर्मल माना जाएगा। ऑप्शन है सौ से डेढ़ सौ मिलियन, ट्वेंटी से one twenty million, fifty to hundred million या फाइव टू फिफ्टी मिलियन। दोस्तों मैं आपको बता दूं यहाँ पे एक नॉर्मल सीमेन में, नॉर्मल सीमेन एनालिसिस में जो स्पर्म काउंट की जो संख्या होती है दोस्तों वह ट्वेंटी से लेके वन ट्वेंटी मिलियन तक नॉर्मल माना जाता है। अगर वन ट्वेंटी से लेकर वन ट्वेंटी मिलियन तक अगर आपका स्पर्म काउंट अगर आ रहा है तो मतलब कि आपकी सीमेन नॉर्मल है, स्पर्म काउंट आपका नॉर्मल है और ये एक आ, अच्छा साइन माना जाता है, यानी कि ट्वेंटी से वन ट्वेंटी मिलियन, यानी कि बी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the pH of semen. हर एक चीज़ का एक पीएच होता है दोस्तों, जैसे कि यहाँ पे सीमेन का पीएच पूछ रहा है। ऑप्शन है five to six, seven point one से एट, टू से फाइव या फोर टू एट। तो एक नॉर्मल सीमेन का जो पीएच होता है दोस्तों वह ऑप्शन यहाँ पे हमारा बी करेक्ट होगा, यानी सेवन पॉइंट वन से एट पॉइंट जीरो तक पीएच अगर रहता है तो जो हमारा सीमेन है वह नॉर्मल माना जाएगा। तो पीएच का सीमेन का जो पीएच होता है दोस्तों वो सेवन पॉइंट वन से एट पॉइंट जीरो तक नॉर्मल माना जाता है। तो ऑप्शन यहाँ पर हमारा क्या होगा, बी करेक्ट होगा। तो आप लोग दोस्तों वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। रेगुलर ऐसे क्वेश्चन आंसर आने वाला है आपके लिए, बहुत ज़्यादा फायदेमंद होगा इस चैनल से। कुछ क्वेरी है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें, मैं उसका आंसर जरूर देने वाला हूँ। मिलते हैं फिर से नई वीडियो में।